गुड इवनिंग स्टूडेंट। तो आज का ये जो वीडियो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है। काफ़ी बच्चों के मेल्स वगैरह आए थे फॉर्म फिलिंग में प्रॉब्लम को लेकर के, कास्ट सर्टिफिकेट को लेकर के, Eligibility Criteria को लेकर के। तो ये सारी चीज़ें इस वीडियो में काफ़ी डिटेल में डिस्कस करेंगे, अलॉन्ग विथ कैसे प्रिपरेशन करनी है रेस्ट थ्री मंथ में, क्या इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, वो सारी चीज़ें इस वीडियो में डिस्कस करी जाएंगी। तो अभी जैसे एज ऑफ now तुम लोगों का एग्ज़ाम फोर्टीन्थ मार्च को भी है एम एच सी टी का, नाइनटीन्थ, अ, मार्च को भी सी यू ई टी का एग्ज़ाम है। तो अभी कोई जल्दबाजी मत करो, इस ब्रोशर को डाउनलोड कर लो, चाहो तो उसका प्रिंट आउट निकाल लो और आफ्टर सी यू ई टी एग्ज़ाम इसको भरना स्टार्ट करो। अदरवाइज़ एवरी ईयर हम देखते हैं बच्चे बहुत गलत प्रोसीजर से फॉर्म भरते हैं और बाद में जो भी एन आई टी कंडक्ट करा रहा है उसको मेल करते हैं, फ़ोन करते हैं और वहाँ के फ़ोन उठते नहीं हैं, मेल का रिप्लाई भी बहुत लेट आता है, तो बहुत परेशान होते हैं। और ब्रोशर में हर एक चीज़ बहुत डिटेल में दी गई है, तो उन सारी चीज़ों को आज हाईलाइट करेंगे इस वीडियो में। तो स्टार्ट करते हैं। I hope ये बात तो सबको पता है कि एट जून को एग्ज़ाम है, दो बजे से चार बजे तक के बीच का एग्ज़ाम है। क्या पैटर्न में चेंजेस आए हैं, उससे क्या फ़र्क पड़ेगा, वो सारी बातें इस वीडियो में करी जाएंगी। एंड हमारे पास ट्वेंटियथ अप्रैल तक का टाइम है फॉर्म फिलिंग के लिए। उसके बाद भी एडिट विंडो ओपन होगी, ना यूज़ करना पड़े एडिट करना ज़्यादा बेटर रहेगा। तो एटलीस्ट सी यू ई टी के बाद उसको स्टार्ट करना, फॉर्म फिल करना स्टार्ट करो और उसमें क्या-क्या प्रिकॉशंस रखने हैं उस बारे में डिस्कस करते हैं। और ये बात भी सबको पता है कि ट्रिपल आई टी भोपाल और एन आई टी पटना भी इंक्लूड हो गया है। तो पहले NIMCET एग्ज़ाम में एक्सक्लूडिंग I P U and H B T U आठ सौ तेरह सीट होती थी, अब एक हज़ार तैंतीस सीट हैं, वन थाउजेंड थर्टी थ्री सीट्स। तो काफ़ी सीट्स बढ़ गई हैं ट्रिपल आई टी भोपाल और एन आई टी पटना की वजह से। और ये दोनों ही इंस्टीट्यूट बहुत फेमस इंस्टीट्यूट हैं, बीटेक वगैरह के लिए बहुत अच्छे प्लेसमेंट्स हैं, तो एमसीए के लिए काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है। और ट्रिपल आई टी के इंक्लूड होने से फ्यूचर में भी चांसेस हो गए हैं कि अदर ट्रिपल आई टी या अदर एन आई टीज़ भी फ्यूचर में NIMCET में इंक्लूड हों। तो एक हज़ार तैंतीस सीट अब टोटल हो गई हैं NIMCET में। अच्छा, पहले अगर हम जनरल कैंडिडेट की बात करें तो तीन सौ तेरह सीट्स थी जनरल के लिए, अब जनरल के लिए तीन सौ छियानवे सीट्स हो गई हैं। तो एक अच्छा खासा ग्रोथ मिली है सीट में। तो पहले अप्रॉक्सीमेटली मान के चलो जनरल कैंडिडेट को थर्ड फोर्थ काउंसलिंग तक जाना पड़ता था, तो छह सौ के आसपास इनिशियल रैंक में एन आई टी वगैरह मिलते थे। तो अब थोड़ा सा इंक्रीज हो जाएगा, सात सौ तक भी जा सकता है और उससे पहले ही सी यू ई टी और एम एच सी टी काउंसलिंग हो जाएगी, तो हो सकता है थाउजेंड रैंक तक भी हो सकता है थर्ड फोर्थ काउंसलिंग में जनरल के लिए कुछ चांस बन सके। इसके अलावा यहाँ पे कुछ सीट्स I P U में भी हैं, as well as H B T U में भी सीट्स तुम्हें NIMCET के थ्रू मिलेंगी, ठीक है। तो ठीक ठाक सीट्स होती हैं।
अब आगे बढ़ते हैं, <clears throat> मेन चीज़ पे आते हैं अपने। तो 10 N I T as well as एक ट्रिपल आई टी। अब मेन मेन चीज़ों पे ध्यान रखो। अभी फ़िलहाल, अ, एग्ज़ाम वगैरह की बात नहीं कर रहे हैं इस, अ, सेशन में, सिर्फ फॉर्म फिलिंग या Eligibility की बात करी जा रही है। तो बहुत क्लियरली इन्होंने अपने इंफॉर्मेशन ब्रोशर में हर एक चीज़ मेंशन करी है। पहली चीज़ तो इसी ऑफिशियल वेबसाइट पे ही जाके फॉर्म फिल करना है, ठीक है। और एक पर्टिकुलर मोबाइल नंबर तुम्हारे पास होना चाहिए, जो तुम ऐसा ना हो कि 3 महीने बाद वो मोबाइल ना यूज़ करो। मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी, इसके लिए सबसे पहला तो काम ये करो कि अपने लैपटॉप में एक फोल्डर बनाओ nimcet 2024 फॉर्म को लेकर के, और पहले तो उसमें सारे डॉक्यूमेंट्स इकट्ठा करो। क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स हैं, मेन मेन डॉक्यूमेंट जो लगेंगे, 10th की मार्कशीट लगेगी, ग्रेजुएशन की मार्कशीट लगेगी, अगर पास आउट हो तो तीनों साल की या फिर 6 सेमेस्टर की, और अगर अपेयरिंग स्टूडेंट हो तो 5 सेमेस्टर की या 4 सेमेस्टर जितनी तुम्हारे पास अवेलेबल है वो मार्कशीट लगेंगी। और एक अंडरटेकिंग लगेगी कॉलेज से कि तुम अपेयरिंग स्टूडेंट हो, उस पर्टिकुलर कॉलेज में पढ़ रहे हो। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे मेंशन्ड है, एक एक करके देखना स्टार्ट करते हैं। Online submission of application form, clearly लिखा है candidate have to register on nimcet 2024 website, जो कि ऊपर दे रखा है nimcet डॉट इन या W W W dot nimcet dot admission dot N I C dot in. सबसे पहले हमें रजिस्टर करना होगा, creating login password as instructed there. वहाँ पे पासवर्ड के लिए भी इंस्ट्रक्शन दे रखे होते हैं, 8 कैरेक्टर का पासवर्ड होता है, कैप, कैप लॉक होगा, एक, एक स्पेशल कैरेक्टर होगा, वो सारी चीज़ें जब तुम रजिस्टर करोगे तो वहाँ पे यूज़ करना होगा। तो सबसे पहले रजिस्टर करना है, तो इसके लिए अपनी जो ईमेल आईडी है, मोबाइल नंबर चेंज नहीं होना चाहिए एग्ज़ाम तक, ध्यान रखना, वही मोबाइल यूज़ करना होगा बिकॉज पासवर्ड वगैरह सब उसी में ही आते हैं। तो ये दो चीज़ें एसेंशियल हैं, ईमेल आईडी और पासवर्ड। और जो भी तुम पासवर्ड क्रिएट करोगे उसको भी अपने लैपटॉप के फोल्डर में सेव कर लो, ठीक है, कहीं पे लिख लो, सेव कर लेना, एक पर्टिकुलर फोल्डर बना लो और उसमें फॉर्म फिलिंग से रिलेटेड जितनी भी चीज़ें हैं निमसेट की पहले वहाँ पे सेव करते जाओ। उसके बाद सबसे पहले रजिस्टर करना है, then fill the other detail पर the, uh, as per the online uh, form. Application system is made user friendly as such as much as possible and Enough help instruction guidelines have been provided in appropriate places addition to FAQ. अभी इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे FAQ ऑन नहीं हुआ है, लेकिन वो जल्दी एक दो दिन के अंदर चालू हो जाएगा। तो वहाँ पे उससे रिलेटेड जितने भी तुम्हारे डाउट्स हैं वो सारे फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन में मिल जाते हैं। इसके अलावा भी जितने भी तुम्हारे डाउट्स हैं उन सब पे हम लोग ब्लॉग क्रिएट कर चुके हैं। INPS Classes की वेबसाइट पे जाओ और उसके ब्लॉग सेक्शन पे जाओ तो तुम्हें हर एक टाइप के जो भी प्रॉब्लम तुम्हारे दिमाग में आ रही है, हर एक चीज़, फॉर्म कैसे भरना है, कास्ट सर्टिफिकेट कैसे बनवाना है, हर एक टॉपिक पे ऑलरेडी एक ब्लॉग बनाया जा चुका है। तो inpsclasses.com website है, उसके ब्लॉग सेक्शन पे जाओगे तो तुम्हें बहुत कुछ मिल जाएगा। NIMCET, CUET, MHCET की प्रिपरेशन से रिलेटेड कुछ भी दिमाग में तुम्हारे डाउट है तो हर एक टॉपिक पे ऑलरेडी ब्लॉग लिखा जा चुका है, वहाँ पे तुम्हें मिल जाएगा। ठीक है, अब फिर से आते हैं। <clears throat> Last date of submitting online application is twentieth April, Saturday, up till 5 PM. No request is in this regarding shall be entertained thereafter. मतलब 20 अप्रैल तक फॉर्म भरना होगा, उसके बाद कोई चांस नहीं है। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि डेट एक्सटेंड कर देते हैं, हर साल ऐसा होता है, लेकिन ऐसा हमें करना नहीं है। तो मान के चलो तुम डेडलाइन बना लो कि 10 अप्रैल तक तुम्हें फॉर्म भरना ही भरना होगा। ठीक है, लेकिन अभी बहुत जल्दबाजी नहीं करनी है। इसके बाद एडिट विंडो भी स्टार्ट होगी। अगर कोई गलती होती है, कोशिश करो कि गलती ना हो, अननेसेसरी टाइम वेस्ट होता है इन चीज़ों में, उतना टाइम हम प्रिपरेशन में लगाएंगे तो ज़्यादा चांसेस बढ़ेंगे। उसके बाद एडिट विंडो स्टार्ट होगी, ओपन हो जाएगी 24 अप्रैल से 26 अप्रैल के बीच में। ठीक है, फीस के बारे में मेंशन्ड है 2500 ओपन कैटेगरी के लिए फ़ीस है, बाकी एस सी एस टी, और ये फ़ीस नॉन रिफंडेबल है। कई बार ऐसा होता है कि जब हम फ़ीस सबमिट करते हैं तो इंटरनेट वगैरह लैग कर जाता है, उस वजह से फ़ीस सबमिट नहीं होती है। तो इसके लिए एनआईटी जमशेदपुर रिस्पॉन्सिबल नहीं होगा, इसके लिए तुम्हारा बैंक रिस्पॉन्सिबल होगा। तो कई बार ऐसा होता है कि 24 घंटे में अमाउंट वापस आ जाता है, या कई बार 5-6 दिन लग जाते हैं अमाउंट वापस रिफंड होने में। तो उसके लिए भी बहुत टेंशन नहीं लेनी है। उसको ले करके अगर तुम एनआईटी जमशेदपुर में फ़ोन करते हो या ईमेल करते हो तो उसका कोई सोल्यूशन नहीं मिल पाएगा। तो ये एक जनरल प्रॉब्लम रहती है स्टूडेंट के साथ। 100 लोग फॉर्म भरते हैं तो 4-5 लोगों के साथ ये चीज़ हो जाती है कि ड्यू टू इंटरनेट हमारे अकाउंट से तो अमाउंट कट गया लेकिन वहाँ पे सबमिट नहीं हुआ। तो उसके लिए बहुत पैनिक नहीं करना है, अपने बैंक से कांटेक्ट कर सकते हो, वो तुम्हें कुछ टाइम लेके वो पैसा तुम्हारे अकाउंट में आ जाएगा। ठीक है, ऑल द रेलिवेंट डॉक्यूमेंट, ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। जितने भी डॉक्यूमेंट हैं, लाइक 10th की मार्कशीट हो गई, तुम्हारी फ़ोटो हो गई, इसके अलावा ग्रेजुएशन की मार्कशीट हो गई, ये सब सेल्फ अटेस्ट होंगे। तुम्हें सेल्फ अटेस्ट करना है तो बहुत जल्दबाजी मत करना। सारे डॉक्यूमेंट एक फोल्डर में सेव कर लो पीडीएफ के फॉर्म में।
एक एक पॉइंट पढ़ते जाओ और उसके बाद कोई जल्दबाजी नहीं करनी है, बहुत आराम से फॉर्म भरना है, बहुत बड़ा ये इसको इशू नहीं बनाना है फॉर्म भरने को, ठीक है। तो जितने भी डॉक्यूमेंट तुम कास्ट सर्टिफिकेट हो, फोटोग्राफ हो, टेंथ की मार्कशीट हो, ग्रेजुएशन की मार्कशीट हो, सब सेल्फ अटेस्टेड होगा, इस बात का ध्यान रखना। और अगर तुम अपेयरिंग स्टूडेंट हो तो तुम्हें कॉलेज से एक परफॉर्मा बनवाना पड़ेगा कि तुम उस पर्टिकुलर कॉलेज में सिक्स सेमेस्टर या थर्ड ईयर में पढ़ रहे हो, ठीक है, वो एक एडिशनल डॉक्यूमेंट लग जाएगा। बाकी जो कास्ट सर्टिफिकेट है, टेंथ की मार्कशीट है, ग्रेजुएशन की मार्कशीट है, लाइक जैसे कुछ कॉलेजेस में सेमेस्टर सिस्टम है, कुछ कॉलेज में ईयर वाइज सिस्टम है। तो अगर ईयर वाइज हो, जैसे BSc first year, second year, third year, तो एक पेज में एक साल की मार्कशीट आएगी और उसको तुम्हें सेल्फ अटेस्ट करना होगा, उसके बाद सबमिट करना होगा। उसका भी एक पर्टिकुलर साइज दे रखा है, वो चीज़ें भी आगे देखेंगे हम लोग। और अगर तुम छः सेमेस्टर लाइक बीसीए वगैरह कर रहे हो और छः सेमेस्टर में कर रहे हो, तो एक पेज में फर्स्ट, मान लो फर्स्ट सेमेस्टर सेकेंड सेमेस्टर की मार्कशीट एक पेज में तुम स्कैन कर लो और उसको वहाँ पे अपलोड कर सकते हो, ठीक है। बाकी अभी फर्दर लाइव फॉर्म फिलिंग की भी एक क्लास ले लेंगे हम, उसमें भी सारी चीज़ें तुम्हें करके दिखाएंगे किस तरह से फॉर्म फिल करना है। तो बहुत परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, आराम से सारी चीज़ें देखो। तो ये बात क्लियर हो गई कि जितने भी डॉक्यूमेंट होंगे सब सेल्फ अटेस्ट होने चाहिए, गड़बड़ मत करना इस बारे में, ठीक है। After filling up the application form and uploading the necessary document, the candidate should click on preview, preview the application. अभी ये फाइनल सबमिट नहीं हुआ है, तुम पहले देख लो, प्रीव्यू कर लो, उसके बाद तुम सबमिट कर सकते हो सारी चीज़ें सही हैं कि नहीं है। Following which a preview of the entire application will be generated for viewing, ठीक है। The candidate is advised to carefully review this form and use revise the application button to go back to the application form if it is required. तो अगर तुम्हें कहीं कुछ गलती लग रही है तो तुम वापस जाके फिर से डॉक्यूमेंट अपलोड कर सकते हो। तो पहले इतनी फैसिलिटी नहीं थी, अब धीरे-धीरे करके फॉर्म फिलिंग में फैसिलिटी बढ़ाई जा रही है। एंड then click submit. तो अगर पूरी तरह से एश्योर्ड हो कि कोई गलती नहीं हुई है तब सबमिट पे फिल करो, और बहुत जल्द जल्दबाजी मत करो, बहुत जल्दी फॉर्म भर के ऐसा नहीं कि सिलेक्शन के चांसेस बढ़ जाएंगे। After assuring himself or herself that every entry is in order, please note that no further review modification of the application will be possible after the final submission. ध्यान रखना, उसके बाद प्रीव्यू का ऑप्शन नहीं आता है, लेकिन हाँ 24 तारीख से 26 तारीख एडिट विंडो खुलती है, लेकिन फिर से वही बात है, नॉर्मल प्रोसीजर है, अननेसरी गलती करोगे, टेंशन रहेगी तो उस चक्कर में तुम्हारी पढ़ाई सफ़र होगी। तो एक बार 3-4 घंटे लगा के पूरा फाइनल फॉर्म सबमिट कर लो जिसमें कोई गलती ना हो, ठीक है।
Thereafter a soft copy of the complete application form with unique application number, ये एप्लीकेशन नंबर भी तुम्हारा फॉर्म नंबर भी एक जगह सेव कर लोगे तुम लोग। Generated in the downloaded PDF format, application are advised, applicants are advised to download and save the soft copy and also keep the hard copy of the application for further reference. तो जो फोल्डर तुमने ऑलरेडी बना रखा है उसमें फॉर्म फिल करने के बाद उसका पीडीएफ डाउनलोड करके भी उसको सेव कर लो उसी फोल्डर में। Applicant must quote their application number in all future correspondence. तो एप्लीकेशन नंबर भी तुम्हें सेव रखना है और वो एप्लीकेशन फॉर्म जब डाउनलोड करोगे वहाँ पे ऑलरेडी होगा, लेकिन जैसे पासवर्ड हो गया, जो भी तुमने रजिस्ट्रेशन के टाइम पे पासवर्ड क्रिएट करा है, एप्लीकेशन नंबर हो गया, ये सारी चीज़ें एक फोल्डर में सेव करते जाओगे। The generated application form will be accessible for downloading up to सिर्फ एग्जामिनेशन डेट तक उसको डाउनलोड कर सकते हो, उसके बाद डाउनलोड नहीं कर सकते हो, ठीक है। Please ensure that all the supporting document of are uploaded as specific in checklist. ऐसा ना हो कहीं का डॉक्यूमेंट कहीं और अपलोड कर दो, लाइक कास्ट सर्टिफिकेट का डॉक्यूमेंट तुम टेंथ की मार्कशीट में अपलोड कर दो, ये गड़बड़ नहीं होनी चाहिए। Candidate login name, email ID, password and the security question. वहां पे तुम देखोगे फॉरगेट पासवर्ड के लिए एक सिक्योरिटी क्वेश्चन होता है विथ आंसर। इस जब तुम रजिस्टर करोगे तो ये सारी चीज़ें पूछी जाएंगी, तो उसको भी तुम उस पर्टिकुलर फोल्डर में सेव कर लो। कई बार वहां से रिस्पॉन्स नहीं मिलता है तो अननेसेसरी पैनिक क्रिएट होता है और उस, उस चक्कर में तुम्हारी प्रिपरेशन सफ़र करती है। तो ऐसा कोई काम मत करना जिससे तुम्हारी प्रिपरेशन सफ़र करे। आर वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। तो password, login, email ID, security question और उसका आंसर, ये सारी चीज़ें, एप्लीकेशन नंबर, ये सब कुछ, पासवर्ड, ये सब कुछ एक वर्ड फाइल बना लो और वहां पे लिख करके सेव रखो। They should remember these till the end of the nimcet 2024 process, मतलब जब तक काउंसलिंग नहीं हो जाती ये सारे डेटा बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। Candidate should not create multiple login, ये काम मत करना। बहुत सारे बच्चों के फॉर्म रिजेक्ट होते हैं, कई सालों से देख रहे हैं हम लोग, तो ऐसा ना हो कि एक से फॉर्म भरने में गड़बड़ हो गई तो फिर से तुमने दूसरे आईडी से बना लिया। तो बहुत शांति से, बहुत आराम से, बहुत काम हो करके तुम्हें फॉर्म भरना है। मल्टीपल आईडी से अगर तुमने फॉर्म भरा है तो हो सकता है डेटा कर ले और कुछ प्रॉब्लम आ सकती है, ठीक है। तो मल्टीपल लॉगिन नहीं होने चाहिए सेम कैंडिडेट के, ये पॉइंट भी ध्यान रखना है।
Candidate should use only one mobile number, एक ही मोबाइल नंबर होना चाहिए, and single email ID. Email ID और मोबाइल नंबर सभी के पास होगा, ध्यान रखना, उनको चेंज मत करना। ऐसा ना हो कि मोबाइल दो महीने तीन महीने बाद आउट ऑफ सर्विस हो जाए, अदरवाइज प्रॉब्लम क्रिएट होगी। Must retain the same mobile number and email ID till the admission process through nimcet 2024. The online application form submitted without uploading the proper supporting document and e-receipt. Document जो जब तुम पेमेंट करोगे तो एक रिसिप्ट जनरेट होगी एप्लीकेशन फीस की, वो भी चाहिए होगी, विल बी, uh, अगर the online application form submitted without uploading the proper supporting document, अगर वो डॉक्यूमेंट नहीं है तो फॉर्म तुम्हारा रिजेक्ट हो सकता है, ठीक है। Hard copy of the application form and the supporting document need not to be sent to the, uh, coordinating institute. कुछ, कुछ भी हार्ड कॉपी तुम्हें एनआईटी जमशेदपुर नहीं भेजनी है, ठीक है। तो क्या-क्या चीज़ें क्लियर हो गई। जब तुम पेमेंट करोगे तो एक ई रिसिप्ट जनरेट होगी, वो भी तुम्हारे पास उस पर्टिकुलर फोल्डर में होनी चाहिए, वो भी वहाँ पे अपलोड होगी, ठीक है। तो ये सारे डॉक्यूमेंट प्रॉपर एक फोल्डर बना लो और उसमें लिखते जाओ। एड-, एडमिट कार्ड की बात अभी नहीं कर रहे हैं, ये सब बातें एग्जामिनेशन की बाद में करेंगे, फिलहाल अभी इनिशियल बातें कर रहे हैं हम लोग। <clears throat> अब काफ़ी बच्चे Eligibility Criteria को लेके, अ, परेशान थे, तो बहुत क्लियरली यहाँ पे मेंशन्ड है, ग्रेजुएशन में 60% मार्क्स होने चाहिए या 6.5 सीजीपीए होना चाहिए। जिनके सीजीपीए हैं उसके लिए भी क्लियरली मेंशन्ड है सीजीपीए ऑन 10 पॉइंट स्केल, ठीक है, 10 पॉइंट स्केल में होना चाहिए। डिफरेंट डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ का डिफरेंट डिफरेंट क्राइटेरिया होता है, लेकिन यहाँ पे एक कॉमन क्राइटेरिया दे रखा है। तो कोई भी यूजी प्रोग्राम हो, मिनिमम 3 साल की डिग्री का मैथमेटिक्स और स्टैटिस्टिक्स एक सब्जेक्ट होगा तो तुम एलिजिबल हो, आइदर तुम बीए के हो, बीकॉम के हो, बीवो के हो, बीएससी के हो, और बीटेक या बीई वाले स्टूडेंट पूरी तरह से एलिजिबल हैं निमसेट एग्जाम के लिए, ठीक है। 60%। और काफ़ी बच्चों को ये लग रहा था कि ऐसा तो नहीं फर्स्ट ईयर में 50% आए हैं तो हम एलिजिबल होंगे कि नहीं होंगे। तो ओवरऑल एग्रीगेट का मतलब क्या होता है, तीनों साल या 6 सेमेस्टर का मिला करके तुम्हारा 60% होना चाहिए, ठीक है, या 6 सेमेस्टर या तीनों साल का मिला के 6.5 सीजीपीए होना चाहिए तो तुम एप्लीकेबल हो। अगर तुम अपेयरिंग स्टूडेंट हो तो इस, इस क्राइटेरिया को फिलहाल अभी, अ, फॉर्म फिलिंग के टाइम पे कोई ज़रूरत नहीं है। हो सकता है तुम्हारा 5 सेमेस्टर या 2 साल का जो मार्क्स बन रहे हो लेस देन 60 हो, लेकिन, अ, तो भी तुम फॉर्म भर सकते हो, फॉर्म भरने के लिए एलिजिबल हो, लेकिन थर्ड ईयर या 6 सेमेस्टर का मिला के एग्रीगेट तुम्हारा 60% होना चाहिए। ओपन कैटेगरी या ईडब्ल्यूएस कैटेगरी या, अ, ओबीसी कैटेगरी के लिए, ठीक है, तो लास्ट सेमेस्टर या लास्ट ईयर की मार्कशीट को इंक्लूड करके 60% या 6.5 सीजीपीए होना चाहिए। अगर अभी फ़िलहाल तुम्हारा ग्रेजुएशन चल रहा है, ओवरऑल पूरी मार्कशीट नहीं आई है, तो तुम लेस देन 60% मार्क्स में भी तुम फॉर्म भर सकते हो, बट फाइनली काउंसलिंग के टाइम इस क्राइटेरिया को तुम्हें फुलफिल करना होगा। और जो भी अपेयरिंग स्टूडेंट है उनको एक अंडरटेकिंग लगानी होती है, उस पर्टिकुलर कॉलेज के प्रिंसिपल से साइन कराना होता है या डीन से साइन कराना होता है, और उस डॉक्यूमेंट को भी सबमिट करना होता है एप्लीकेशन फॉर्म में कि तुम उस पर्टिकुलर यूनिवर्सिटी या कॉलेज में या इंस्टीट्यूट में as a student third year के स्टूडेंट हो या सिक्स सेमेस्टर के स्टूडेंट हो। और एक और भी डाउट है बच्चों के दिमाग में कि अगर कोई बैक पेपर है तब क्या हम एडमिशन मिल सकता है? तो काउंसलिंग के पहले पहले वो बैक पेपर क्लियर होना चाहिए। अगर काउंसलिंग तक वो बैक बना हुआ है तो फिर तुम्हारा एडमिशन कैंसिल हो जाएगा। काफ़ी बच्चों की ये भी क्वेरी थी कि यार हमारे जो थर्ड ईयर के या सिक्स सेमेस्टर के एग्ज़ाम हैं वो शायद अगस्त में होंगे या जुलाई में होंगे, तब तक काउंसलिंग हो चुकी होगी, तब तक हमारे पास मार्कशीट अवेलेबल नहीं होगी, तो उसके लिए 2-3-4 महीने का टाइम NIMCET या पर्टिकुलर एनआईटी दे देते हैं, तुम 3-4 महीने में सबमिट कर सकते हो। एक बार एडमिशन हो गया तो वहाँ पे रिक्वेस्ट करके वो टाइम बढ़ा भी सकते हो। तो ये सारी चीज़ें प्रॉब्लम नहीं क्रिएट होंगी। तो I hope इन चीज़ों से काफ़ी कुछ आइडिया लगा होगा तुम लोगों को, ठीक है। तो ये बात समझ में आ गई। बाकी एस सी एस टी या पी डब्ल्यू डी कैटेगरी के लिए 5% का रिलैक्सेशन होता है, 55% या 6 C G P A on 10 point scale, ठीक है। तो Eligibility Criteria को लेके आई होप कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा। B A, B S C, B com, B voc, B C A, at least maths होना चाहिए किसी एक सेमेस्टर में, ठीक है, या किसी एक ईयर में, तीनों साल में होना ज़रूरी नहीं है। और कई बच्चों का थर्ड ईयर में, जैसे 2 साल मैथ्स रहा है, थर्ड ईयर में मैथ्स नहीं है तो तुम बिल्कुल छोड़ सकते हो मैथ्स। किसी भी एक ईयर या किसी भी एक सेमेस्टर में तुम्हारा मैथ्स या स्टैटिस्टिक्स एज अ सब्जेक्ट होना चाहिए, ठीक है। इसके बाद देखो यहाँ पे लिखा हुआ है student who have completed completing bachelor degree programme minimum 3 year with mathematics statistics as one of the subject from open university are also applicable. इसका मतलब जो, जो लोग डिस्टेंस से लाइक इग्नू वगैरह से बीसीए कर रहे हैं या कोई भी प्रोग्राम कर रहे हैं, डिस्टेंस लर्निंग से ग्रेजुएशन कर रहे हैं, तो वो भी एप्लीकेबल हैं NIMCET एग्ज़ाम देने के लिए। ये भी एक बड़ा मेजर क्वेश्चन रहता है बच्चों का। बट वो यूनिवर्सिटी यूजीसी या एआईसीटी अप्रूवल होना चाहिए उसका, बिना इसके या तो यूजीसी का हो या एआईसीटी हो, दोनों होने ज़रूरी नहीं है, दोनों में से एक भी अप्रूवल है तो तुम एलिजिबल हो एग्ज़ाम के लिए, ठीक है। तो आई होप ये Eligibility Criteria समझ में आ रहा है। नेक्स्ट देखते हैं। <clears throat> The percentage of marks या CGPA in qualifying degree are to be calculated on the basis of marks grade point obtained in all subject studied in all the 3 years including language, optional and additional subject studied. ये भी एक बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि काफ़ी लोग मेजर सब्जेक्ट इंक्लूड कर लेते हैं तो उनका 6.5 या 60% बढ़ जाता है, कुछ सब्जेक्ट छोड़ देते हैं। तो यहाँ पे सारे ही सब्जेक्ट जो भी तुम्हारे मार्कशीट में मेंशन्ड है वो सारे के सारे इंक्लूड करके 60% होना चाहिए। मेजर माइनर का कोई वो नहीं है, ऑप्शनल सब्जेक्ट का कोई चक्कर नहीं है यहाँ पे। If any, the aggregate of marks grade point secured in all the subject in all the 3 years computed, uh, using this method of calculation done be considered by the NIMCET 2024 for deciding the eligibility. I hope ये बात समझ में आ गई होगी, ठीक है। अब देखो एडमिशन थ्रू NIMCET, ये तो नॉर्मल चीज़ें हो गई। अब ये बात समझो, 8 step of process of online submission, जो भी फॉर्म भरोगे उसमें क्या-क्या प्रोसेस है। The entire process that a candidate has to undergo consisting of 8 step. इस, इन चीज़ों को बहुत ध्यान से पढ़ना है तुम्हें। Registration and application through online for the test. All the eligible candidate should first register using the link provided in the website. तो जैसा हमने बताया था कि इन वेबसाइट पे जाओगे, इस लिंक पे जा सकते हो या इस लिंक पे जा सकते हो। सबसे पहले तुम्हें रजिस्टर करना होगा by entering the personal email ID, तुम्हारा पर्सनल ईमेल आईडी होना चाहिए, and the personal mobile number, mobile number तुम्हारा होना चाहिए, ठीक है, जो चलता रहे एटलीस्ट 4-5 महीने। बिटवीन 6 तारीख से रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो रहे हैं, 6 मार्च से, और 20 अप्रैल तक ये चलेगा till 5 P M. After submitting this information on the email will be, uh, email will be sent to the mentioned email ID and candidate will see a message accordingly on the web page. ठीक है, the candidate must use only this email ID and the mobile number for all NIMCET 2024 correspondence. इस बात का ध्यान रखना, पर्टिकुलर ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर को बचा के रखना। Document soft copies may be needed for the completing the request. अब ध्यान से देख लो, soft copy of recent photograph, ऐसा ना हो कि 10th की फोटोग्राफ लगा दी तुमने, रिसेंट 1-2 साल, मैक्सिमम 1-2 साल का डिफरेंस होना चाहिए, ऐसा ना हो टेंथ सिक्स सेवेंथ एट्थ की फोटो, फोटो लगा दी, ठीक है। रिसेंट फोटो होनी चाहिए। साइज कितना होना चाहिए, 50 के बी से 1 एम बी, ठीक है, इतना साइज होना चाहिए। इन बातों को नोट करते रहो। Soft copy of the sign in royal blue, black colour जो सेल्फ अटेस्टेड है, ठीक है, वो या तो रॉयल ब्लू से तुम्हें अटेस्ट करना है या black colour only of the size between 50 K B and 1 K B. ये तो तुम्हारी फोटो का हो गया, फोटोग्राफ रिसेंट। एक चार बाई चार, चार इंच बाई चार इंच का तुम, अ, पेज में तुम्हें साइन करना होगा, ठीक है, प्रॉपरली साइन करना, उसकी फ़ोटो क्लिक करना, जेपीजी बना सकते हो, पीडीएफ बना सकते हो, ठीक है, प्रॉपरली साइन करना है उसको तुम्हें, या तो ब्लू पेन से या ब्लैक कलर के पेन से, और उसका साइज भी 50 के बी से 1 एम बी होना चाहिए। क्लियर है? तो ये फोटो हो गया, ये सिग्नेचर हो गया, साइन हो गया, ये अपलोड करना है। All the marksheet, grade card and the certificate in the PDF format. Tenth की मार्कशीट, ट्वेल्थ की मार्कशीट, ग्रेजुएशन की मार्कशीट, जहां तक भी तुम्हारे पास अवेलेबल है वो पीडीएफ फॉर्म में होनी चाहिए, सेल्फ अटेस्टेड होनी चाहिए, और ये बात हम पहले बता चुके हैं। उसका साइज, हर एक फाइल का साइज एक एम बी होना चाहिए। अगर तीन साल की मार्कशीट है तो तीन पीडीएफ बनेंगी, हर एक में तुम्हें सेल्फ अटेस्ट करना होगा। छः सेमेस्टर की मार्कशीट है तो एक पेज में तुम फर्स्ट और सेकेंड सेमेस्टर बना सकते हो, उसमें अपलोड कर सकते हो। बाकी अभी कल से फॉर्म स्टार्ट होगा तो ऑप्शन और पता चलेंगे किस तरह से इस बार पोर्टल बनाया है इन्होंने। A valid proof of identity in PDF format such that Aadhaar card चल सकता है, पैन कार्ड चल सकता है, वोटर आईडी चल सकता है या ड्राइविंग लाइसेंस चल सकता है, एक एमबी का, और ये भी सेल्फ अटेस्टेड होगा, ठीक है। Fill the application form carefully and submit the generated application form on or before twentieth April. Simple सी बात है, तो आई होप समझ गए होंगे। जितनी भी मार्कशीट है, जैसा मेंशन है यहाँ पे, टेंथ की मार्कशीट, ग्रेजुएशन की मार्कशीट, ट्वेल्थ की मार्कशीट भी रेडी रखना, ठीक है। फोटो चाहिए सेल्फ अटेस्टेड, सिग्नेचर चाहिए एक, एक स्क्वायर पेज काट करके उसमें साइन करके फोटो खींच के उसकी एक जेपीजी सेव कर लो, और ये डॉक्यूमेंट पहले अपने एक फोल्डर में सेव कर लो। सीधा फॉर्म फिल करना ना स्टार्ट करो, जब सारी चीज़ें कलेक्ट हो जाएं उस फोल्डर में तब उसके बाद फॉर्म फिल करना है। और जैसा कि हमने बताया एक वीडियो आएगा, जल्दी हम लोग अपलोड करेंगे, जिसमें एक लाइव वीडियो देखेंगे किन सेक्शन में क्या-क्या चीज़ें अपलोड करनी है, ठीक है। अब आगे देखते हैं, ये तो टेस्ट के लिए हो गया है, एडमिट कार्ड वगैरह ये सारी बातें बाद में करेंगे, अभी इनकी ज़रूरत नहीं है। काउंसलिंग, ऑनलाइन सीट अलॉटमेंट, ये सब की ज़रूरत नहीं है। <clears throat> The applica-, the applicant is directed to the web page where he or she will be set to the password. Choose the security question and submit the answer. तो security question as well as उसका आंसर भी तुम्हें सेव करना होगा। और यहाँ पे क्लियरली मेंशन्ड है यूजर नेम, लॉगिन आईडी। जब भी तुम रजिस्टर करोगे तो पर्सनल ईमेल आईडी तुम्हारी होगी। Submit as a submitted by the candidate while registering. तो जो तुम्हारा ईमेल आईडी है वही तुम्हारा लॉगिन आईडी बन सकता है। पासवर्ड के बारे में क्या बोला है, password must be string containing at least 8 character with at least 1 upper case alphabet, एक अपर केस होना चाहिए like A, at least 1 lower case A N P Q R, ठीक है, at least 1 number like 1 लिख दिया हमने, and at least 1 special character like at the rate बना दिया, ठीक है। तो एक अपर केस, एक नंबर और एक स्पेशल कैरेक्टर, बाकी तुम कैपिटल में भी भर सकते हो या स्मॉल में, तुम्हारी चॉइस है। अब इसके बाद देख रहे हो जो एप्लीकेशन फीस है वो नॉन रिफंडेबल है, ध्यान रखना, ये बात पहले भी कर चुके हैं हम लोग। Candidate are request to deposit the processing fees online through nimcet 2024 website. अब यहाँ पे देखो, पहले तो रजिस्ट्रेशन करना है, क्लियरली लिखा हुआ है लिंक, उससे एक लिंक क्रिएट होगा, तुम्हारे ईमेल आईडी पे आएगा। New user registration web page, the applicants needs to fill all the fields properly. Applicants need to ensure that a valid email ID and 10-digit mobile number have been entered in the respective places. ठीक है, wherein a link will be provided to access the web page to set your own password. तुम अपना पासवर्ड चेंज कर सकते हो, ठीक है। अच्छा, वहाँ से जो, अ, मेल तुम्हें रिसीव होगा, हो सकता है स्पैम में चला गया हो, तो वहाँ पे भी तुम चेक कर सकते हो। कई बार मेल इनबॉक्स में नहीं आता है। Candidate must remember their email ID, password, security question and its answer and mobile number entered in the application form. Candidate are not allowed to create multiple login ID, ये पहले ही बात हो चुकी है। एक, एक ही आईडी से सक्सेसफुली फॉर्म भरना होगा तुम्हें। Filling the application form. In the application form, the applicant should fill all the relevant personal and academic information, field mark mandatory. ठीक है, the marks, grade, point obtained, ये सारी बातें पहले कर चुके हैं। Document upload. After filling the application form, the applicants may be required to upload all the relevant document, photograph, signature, proof of ID, identity, Aadhaar card, PAN card, voter ID, DL, proof of date of birth, 10th की मार्कशीट हो, ठीक है, all other marksheet cards etcetera and the category. अगर ओबीसी ओपन कैटेगरी से हो तो कोई सर्टिफिकेट नहीं लगेगा। ओबीसी या कोई भी एससी, एसटी, पीडब्ल्यूडी या ईडब्ल्यूएस, और ख़ासतौर से ओबीसी और EWS category से अगर बिलोंग कर रहे हो तो तुम्हारा लेटेस्ट अभी फॉर्म फिलिंग में तुम पुराना लगा सकते हो, लेकिन इस बात को ध्यान रखना कि 1 अप्रैल 2024 के बाद तुम्हें फिर से रिक्रिएट करना होगा अपना सर्टिफिकेट अगर तुम ओबीसी कैटेगरी से हो या ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से हो, ठीक है, विच इज एप्लीकेबल। और सारे ही डॉक्यूमेंट को तुम्हें सेल्फ अटेस्ट करना है, ठीक है। Payment gateway, after filling the, uh, in the application form, uploading the relevant document, the applicant shall go to the payment gateway and make the application fee payment, ठीक है। Final printing, saving and document application form, ये बात ऑलरेडी कर चुके हैं हम लोग। उसका फाइनली पीडीएफ होगा तो उसको उस पर्टिकुलर फोल्डर में तुम्हें सेव कर लेना है। Carefully check the eligibility requirement section 2 of the NIMCET, ठीक है, इंफॉर्मेशन ब्रोशर में। केयरफुली रीड द इंस्ट्रक्शन, ये भी कर चुके हैं हम लोग। The applicant, the application will be rejected if the requirement are not met. अगर तुम्हारे सर्टिफिकेट या कुछ भी मिस है तो application form reject हो सकता है। OBC candidate have to satisfy both the caste and creamy layer requirement detail on the following National Commission backward for backward classes NCBC website से तुम्हें क्रीमी लेयर या नॉन क्रीमी लेयर, मतलब ओबीसी हो तो क्रीमी लेयर से बिलोंग कर रहे हो कि नॉन क्रीमी लेयर से बिलोंग कर रहे हो। Proforma for OBC certificate issued on the first April, ये डेट गलत लिखी है, फर्स्ट अप्रैल 2024 होगा ये, ठीक है। मतलब लेटेस्ट फाइनेंशियल ईयर में जो काउंसलिंग के टाइम पे लगेगा वो फर्स्ट अप्रैल 2024 के बाद का लगेगा ईडब्ल्यूएस और OBC certificate, along with undertaking given in the annexure 1। यहाँ पे सारे ब्रोशर में देखोगे तो सारे टाइप के सर्टिफिकेट के परफॉर्मा दे रखे हैं, उसी परफॉर्मे में तुम्हें ये सर्टिफिकेट बनाना होगा फर्स्ट अप्रैल 2024 के बाद का, जो कि काउंसलिंग के टाइम पे रिक्वायर्ड है। अभी फिलहाल तुम पुराना सर्टिफिकेट भी लगा सकते हो, और जैसा कि निमसेट में कोई कैटेगरी वाइज रैंक नहीं आती है तो फाइनल कंसिडरेशन तुम्हारे कास्ट सर्टिफिकेट का तभी होगा जब तुम काउंसलिंग में उसको प्रेजेंट करोगे, और अगर नहीं कर पाए तो तुम्हें एज अ जनरल कैंडिडेट ही सीट मिलेगी, सीट अलॉट होगी। फर्स्ट अप्रैल 2024 B open EWS candidate have to satisfy the requirement given by the government of India, DOPT OM number this, ठीक है, 31 जनवरी 2019 proforma for EWS certificate issued by on और आफ्टर 2024 होगा, ये लेटेस्ट फाइनेंशियल ईयर का लगाना होता है। और उसका रीज़न है, जैसे मान लो लास्ट ईयर तुम्हारे फादर की इनकम कम थी एज पर आईटीआर, इस साल बढ़ गई, तो तुम पहले ईडब्ल्यूएस थे लेकिन अब ईडब्ल्यूएस कंसिडर नहीं होगे, इस बात का ध्यान रखना। टू बी सबमिटेड, अपलोडेड, ठीक है।
S C S T category candidate and person with differently abled PWD candidate should use the respective proforma given in Annexure 2 and 3. ठीक है, एडमिट कार्ड की बात अभी बाद में करेंगे। Instruction to candidate appearing for the test, ये सब एग्जाम की बात है, वैसे ये सब बात बाद में करना बेटर है। तुम्हें एग्जामिनेशन हॉल में एटलीस्ट एक घंटे पहले पहुंचना है तभी एंट्री होगी, ठीक है, ये सब के लिए बहुत समय है अभी। टेस्ट सेंटर है इसके करीब करीब थर्टी थर्टी वन, ये तो देख ही सकते हो। अब मेन बात है, यहां पे देख रहे हो, लाइक यहां पे अगर देखोगे तो ट्रिपल आईटी भोपाल बड़ा है, ठीक है, जिसमें टोटल सीट 60 है एमसीए के लिए। एनआईटी पटना ने कुछ स्पेशलाइज्ड कोर्स इंक्लूड करे हैं, डेटा साइंसेज एंड इंफॉर्मेटिक्स, इसकी 40 सीट्स हैं। NIT Patna data science and informatics self finance seat है, इसकी फीस मान के चलो 8-10 लाख से कम नहीं होने वाली है, ज़्यादा ही हो सकती है। 40 सीट सेल्फ फाइनेंस की हैं। अच्छा, सेल्फ फाइनेंस सीट तुम्हारी कुरुक्षेत्र में भी है, ठीक है। इसके अलावा 10 सेल्फ फाइनेंस सीट तुम्हारी सूरत कल में भी है, जिसकी फीस करीब करीब 26 लाख है। तो ये चीज़ें पता होनी चाहिए, ठीक है। एनआईटी पटना में एआई और artificial intelligent, IoT, internet of the things, ये भी स्पेशलाइज्ड कोर्स इंक्लूड करे हैं इन्होंने, फ्री वाला भी और सेल्फ फाइनेंसिंग वाली भी। इसकी भी 40-40 सीट्स इंक्लूड करी हैं यहाँ पे, ठीक है। ओवरऑल अगर देख रहे हो जनरल कैटेगरी के लिए पहले 313 सीट्स थी, अब 396 हो गई हैं। पहले टोटल सीट 813 थी, अब 1033 हो गई हैं। एचबीटीयू और, अ, एचबीटीयू और, अ, आईपीयू मिला ले तो और भी सीट्स इंक्रीज हो जाएंगी, ठीक है। इसके अलावा ये भी हमें पता होना चाहिए एनआईटी जमशेदपुर और एनआईटी वारंगल, यहाँ पे तुम 3 साल का एमसीए भी कर सकते हो, ये एक ऑप्शन देता है। और तुम चाहो तो सेकेंड ईयर, अगर तुम्हारा कंप्यूटर बहुत अच्छा है तो तुम सेकेंड ईयर में भी एग्जिट ले सकते हो। तो ये तुम्हें एमसीए डिग्री नहीं, लेकिन हाँ पीजीडीसीए डिग्री दे सकता है एनआईटी वारंगल एंड कुरुक्ष सॉरी जमशेदपुर, ठीक है। सेल्फ फाइनेंस सीट कुरुक्षेत्र में भी है, सूरत कल में भी 10 सीट हैं, हो सकता है बढ़ जाएं फीस, लेकिन बहुत ज़्यादा है, इतनी कुरुक्षेत्र की फीस नहीं है, लेकिन सबसे ज़्यादा फीस सूरत कल की है, 10 सीट्स हैं जो कि 26 लाख कॉस्ट करती हैं। तो ये एक काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है, फ्यूचर में हो सकता है और भी ट्रिपल आईटी और एन आई टीज़ इंक्लूड हों। और एन आई टी पटना बीटेक के लिए बहुत फेमस है, एक बैच ऑलरेडी निकल चुका है एनआईटी पटना से एमसीए का।
2020 में स्टार्ट करा था एनआईटी पटना ने एक बार एमसीए, लेकिन ड्यू टू कोविड उसको डिसकंटिन्यू कर दिया था। तो एक बैच ऑलरेडी निकल चुका है एनआईटी पटना से, फिर से वो कंटिन्यू कर रहा है एमसीए। और स्पेशली एमसीए ना करके ये पर्टिकुलर स्पेशलाइज्ड कोर्स, और इन कोर्सेज की भी बहुत डिमांड है मार्केट में, एक बहुत अच्छे ऑप्शंस के तौर पे इसको देखा जाता है। तो आई होप ये बात समझ में आ गई। ओपी मतलब जनरल कैटेगरी होती है, open category, OBC, SC, ST, EWS, PW, DOP, PWD, OBC, PWD, SC, ये सब कैटेगरी हैं, ये सब देख सकते हो तुम लोग, ठीक है। और यहाँ पे अगर देखो तो ये तो सबसे ज़्यादा जो सीट्स हैं वो इलाहाबाद, एनआईटी इलाहाबाद में है, ठीक है। <clears throat> अब आगे देखते हैं, ये तो नंबर्स हैं, वैसे मुश्किल से रिप्लाई मिलता है, कोशिश करो कि ज़रूरत ना पड़े। टेस्ट पैटर्न, अब यहाँ पे खास चेंज करा गया है और इस खास चेंज का क्या फ़र्क पड़ेगा तुम्हारे फ्यूचर एग्ज़ाम में निमसेट को लेकर के। जैसे अभी तक नॉर्मली स्टूडेंट, मैक्सिमम स्टूडेंट काफ़ी कंफ्यूज रहता था कि कब कई बार मॉक में ज़्यादा टाइम मैथ्स को दे दिया, रीजनिंग इंग्लिश कंप्यूटर देख ही नहीं पाए, कई बार रीजनिंग कर लिया तो मैथ्स छूट गई। तो इस चीज़ को लेके अब बिल्कुल स्ट्रिक्ट है और इससे ध्यान रखना, इससे फ़र्क ही पड़ेगा। ये पैटर्न सबके लिए है तो कंपटीशन राइज करेगा, क्योंकि कई बार अच्छे बच्चे होते थे लेकिन वो टाइम मैनेज नहीं कर पाते थे। तो अब क्या करा है इन्होंने, सत्तर मिनट दे दिया है मैथ्स को। दो बजे से तीन दस तक तुम्हें मैथ्स ही करना है, जितना आ रहा है, नहीं भी आ रहा है तो भी तुम्हें वो सत्तर मिनट मैथ्स करना ही पड़ेगा और कोई ऑप्शन नहीं है तुम्हारे पास, ठीक है। तो इससे कंपटीशन इंक्रीज होगा, ध्यान रखना। और ये मत मानना कि ये सिर्फ तुम्हारे लिए है, ये जितने भी कैंडिडेट बैठ रहे हैं सबके लिए चीज़ है। बारह मार्क्स का मैथ्स का क्वेश्चन आता है, तीन नेगेटिव मार्किंग होती है, छह सौ मार्क्स मैथ्स डिसाइडिंग फैक्टर होता है। और फिर उसके बाद विंडो खुलेगी रीजनिंग की, तीस मिनट तुम्हें रीजनिंग को देना है, तीन दस से लेके तीन चालीस तक, ठीक है। फिर उसके बाद बीस मिनट में ओवरऑल तुम्हें कंप्यूटर और इंग्लिश करना है, मतलब तीन चालीस से लेके चार बजे तक। तो अब ऐसा नहीं होगा, अगर तुम्हें मान लो मैथ्स बहुत आती है, कंप्यूटर इंग्लिश रीजनिंग नहीं आती है, तो तुम सिर्फ सत्तर मिनट ही मैथ्स कर पाओगे। कई पहले कई बार ऐसा होता था कि कुछ बच्चों को मैथ्स बहुत स्ट्रांग होती थी, दो घंटे पूरा वो मैथ्स ही करते थे, छः सौ में पता चला साढ़े पाँच सौ नंबर वो मैथ्स में ही ले आए, तो ही बहुत अच्छा सिलेक्शन हो गया। तो ये एक ऑप्शन ख़त्म हो गया है, तो सारे सब्जेक्ट्स पे तुम्हें फोकस करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये एक अच्छा अच्छी चीज़ करी है जिससे सारे सब्जेक्ट्स को पढ़ना ही पड़ेगा तुम्हें, और इससे काफ़ी फ़ायदा होगा बच्चों का, कट ऑफ भी बढ़ेगा, स्कोर भी इंडिविजुअली बढ़ेगा। और अभी भी टाइम है, तीन महीने हैं, मैथ्स तो थोड़ा ज़्यादा सब्जेक्ट, बड़ा सब्जेक्ट है, लेकिन आराम से ये तीन सब्जेक्ट तो अभी भी तीन महीने में बहुत आराम से करे जा सकते हैं। मैथमेटिक्स में भी काफ़ी कुछ करा जा सकता है रेस्ट थ्री ऑफ मंथ में। तो ये नेक्स्ट वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि किस तरह से, ठीक है। तो इस सेक्शन वाइज जो मेजर चेंज आया है, आई थिंक ये बात समझ गए होंगे। The candidate are advised not to attempt such question if they are not sure of the correct answer because negative marking है, ठीक है। More than one answer indicated against a question will negative marked, मतलब एक ही ओनली वन ऑप्शन करेक्ट है, ऐसा ना हो कि तुमने दो ऑप्शन करेक्ट कर दिए। Candidate have to mark the response as per instruction appearing in the screen, ठीक है। अच्छा, इससे पहले क्या था, इस बार तो मेंशन नहीं है यहाँ पे, लेकिन अभी तक ये था कि मैथ्स में एटलीस्ट एक क्वेश्चन करना ही होता था तुम्हें, ऐसा ना हो कि ज़ीरो मैथ्स करो। मान लो किसी स्टूडेंट ने सारे रीजनिंग कर लिए, सारे कंप्यूटर कर लिए, सारे इंग्लिश कर लिए और ज़ीरो मैथ्स करा तो रिजेक्ट हो जाता था। तो अभी तक ऐसा कुछ मेंशन नहीं है, लेकिन ये बात मेंटली प्रिपेयर रहो कि एटलीस्ट एक क्वेश्चन तो मैथ्स का करना ही है और सत्तर मिनट मिले हैं तो ऑब्वियसली कर ही लोगे, एटलीस्ट एक क्वेश्चन मैथ्स का कंपलसरी। सिलेबस में कोई खास चेंज नहीं है, set theory, permutation combination, probability, statistics, algebra में भी वही सारे पुराने चैप्टर्स हैं, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में भी सारे ही चैप्टर्स इंक्लूड करे हैं, कैलकुलस में भी ऑलमोस्ट सब कुछ इंक्लूड करा है, ठीक है। Tangent, normal, simple example of maximum my integration, सारी चीज़ें इंक्लूड करी। वेक्टर्स में भी पूरा है, ट्रिग्नोमेट्री में भी पूरा है, तो सिलेबस वाइज कोई चेंजेस नहीं आए हैं इस बार, ठीक है। कंप्यूटर में भी वही सेम सिलेबस है, रीजनिंग में भी वही है, इंग्लिश में भी वही है, कोई खास चेंज नहीं आया। रैंक वगैरह की बात तो बाद ही में करें, वो ज़्यादा बेटर रहेगा। अभी फ़िलहाल एडमिशन प्रोसेस, ये सारी बातें बाद में करी जाएंगी, अभी टाइम है उस सब के लिए, ठीक है। तो फाइनली ओवरऑल एक बात समझ में आ गई। तो मेन काम ये करना है कि अपने लैपटॉप में एक फोल्डर बना लो और उसमें ये सारे डॉक्यूमेंट प्रॉपरली सेव करो और आराम से सारे एग्जाम जब हो जाएं तुम्हारे C U T, M S C T, उसके बाद फॉर्म फिलिंग स्टार्ट करो। तो इस वीडियो में यहीं तक रखते हैं, इसके आगे फिर नेक्स्ट वीडियो में हम लोग फॉर्म लाइव फिल करके दिखा देंगे, जिससे काफ़ी क्लियर आइडिया लग जाएगा कि किस सेक्शन में कौन से डॉक्यूमेंट तुम्हें अपलोड करने।